मैं अलग से बना रहा हूँ क्योंकि मुझे ये मैसेज कैरी फॉरवर्ड करना है सब लोगों तक जिनको ये बात अभी तक समझ में नहीं आई है अपनी ज़िंदगी के बाईस या तेईस या चौबीस या पच्चीस साल तक की ज़िंदगी में, ठीक है? What is the purpose of notes तुम मुझे ये बताओ। नहीं नहीं नहीं, वो सब छोड़ो कि तुम एजुकेशन सिस्टम क्यों ले रहे हो, मैं समझ गया, लेकिन तुम नोट्स क्यों बनाते हो? ताकि तुम याद रख सको, ताकि तुम एग्ज़ाम में जाके सही से लिख पाओ कि तुम्हें क्या लिखना है। तो नोट्स किस तरीके से बनने चाहिए? एज आंसर्स, हेडिंग्स बस उसकी। अगर तुम बहुत ज़्यादा काहिल हो मेरी तरह तो बस टॉपिक्स, राइट? भाई अगर तुम आंसर में मैक्सिमम मैक्सिमम टू मैक्सिमम जितना पन्ने लिख सकते हो ना, एक आंसर को जितना तुम डेडिकेट कर सकते हो एग्जाम में, पाँच या छः पन्ने फॉर एग्जाम्पल एक आंसर के लिए, और अगर तुम्हारे उस टॉपिक के नोट्स उस एक उस पन्नों के नंबर से ज़्यादा है, मान लो अगर तुम सिर्फ पाँच पन्ने दे सकते हो, ठीक है, मैं कह रहा हूँ अर्जेंटीना वर्सेस फ्रांस, ये क्वेश्चन आएगा, ठीक है, अगर इस क्वेश्चन के लिए तुम्हें सिर्फ पाँच पन्ने लिखे हैं क्योंकि तुम्हें पूरा फीफा वर्ल्ड कप 2022 का तुम्हें पेपर देने जाना है और तुम इसके लिए सिर्फ पाँच पन्ने दे सकते हो, तो उसके बाद अगर तुमने इस मैच के नोट्स दस पन्ने के बनाए ना तो बाबू you have failed. ये नहीं करना होता है, ये प्लीज़ मत करिए। प्लीज़ एक्स्ट्रा शीट्स लेके दूसरे बच्चों को टेंशन में मत डालिए। Don't do that, be comprehensive. चौबीस पन्ने में लिख के सब लोग खुश रहेंगे, ठीक है। एक तो सब लोग एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा शीट ले लेते हैं ना, तो इस वजह से डिवीजन क्रिएट हो जाता है, फिर टीचर भी कंफ्यूज हो जाता है, मैं किसको ज़्यादा मार्क्स दूँ किसको कम मार्क्स दूँ, क्योंकि लिखा तो इस बच्चे ने भी पूरा है लेकिन इस बच्चे ने भी पूरा लिखा है, बस ये फ़र्क है कि इसने दो शीट में लिखा है। तो इतने वेरिएबल नहीं इंट्रोड्यूस करते हैं, सब हाथ में हाथ मिला के चलते हैं। कोई एक्स्ट्रा शीट ना ले प्लीज़। अपने अपने क्लासमेट्स के बारे में सोचिए, अपने फ्यूचर के बारे में सोचिए। आपको ज़िंदगी में कभी भी अपनी पूरी पूरी लाइफ में आपको भी छान मारिएगा, कोई भी आपको कभी इस वजह से कोई मना नहीं करेगा, रिजेक्ट नहीं करेगा, आपका प्रपोजल भाड़ में नहीं जाएगा, आपका वर्क प्रपोजल कभी भाड़ में नहीं जाएगा कि आपने लंबा नहीं बोला या आपने कंसाइज बात कर दी, उल्टा आपको इसकी हमेशा तारीफ मिलेगी। मैं यही बात बोलने चाहता था। प्लीज़ अपने नोट्स अच्छे तरीके से बनाएं, इस तरीके से बनाएं कि जैसे वो ऐसे के ऐसे एज it is answer बन सके। ये नहीं कि हमें नहीं जानना कि छोटे से बॉक्स में क्या लिखा था किताब में, वो अगर हमें जानना होता तो हम किताब पढ़ लेते। जय हिंद, जय भारत, ख्याल रखें अपना।